बहुत बहुत स्वागत है दर्शकों। आज हम बात करेंगे समाज सेवा में काम कर रहे एक ऐसे व्यक्ति से जो कि सरकारी सेवा से रिटायर होने से पहले ही अपनी नौकरी को छोड़ देते हैं और वहाँ से आकर वो समाज सेवा में लग जाते हैं। उन्हें कई लोगों ने प्रेरित किया, बहुत जगह से उन्होंने सीखा और अब वो समाज में धम्म का काम कर रहे हैं, साथ ही सामाजिक जागरूकता का काम कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं भीमराव रामटेके जी से, जो बैंक की नौकरी छोड़कर इस काम में अब आगे आ चुके हैं। बहुत बहुत स्वागत है रामटेके जी।
जय भीम।
जय भीम। ये बताएं कि इस वक्त आप किस जगह पे और कौन सा काम कर रहे हैं?
देखिए, इस वक्त हम लोगों ने जो इंदौर ज़िला है, इंदौर ज़िला है तो यहाँ पर बाबा साहब का जन्म हुआ और न केवल भारत में पूरे विश्व में शांति स्थापित करने के लिए बाबा साहब ने धम्म को अंगीकार किया। तो उसी धम्म का प्रचार प्रसार यहाँ हम करने में लगे हुए हैं। और पहले तो मैं बाहर भी जाता था धम्म की गोष्ठियाँ लेने, लेकिन अभी पिछले दो सालों से हम लोगों ने ये तय किया है कि केवल इंदौर ज़िले के अंदर हम जो है हर तहसील में, गांव में धम्म का प्रचार प्रसार करेंगे और उसी काम में हम लोग लगे हुए हैं।
जी। इंदौर एक ऐसा क्षेत्र है जो कह सकते हैं कि मध्य प्रदेश का दिल है या भोपाल से बहुत नज़दीक है। राजनीतिक रूप रूप से अगर देखा जाए तो काफ़ी यहाँ पे उठापटक होती रहती है और बहुत सारी चीज़ें यहाँ से तय होती हैं। तो ये बताएं कि इस क्षेत्र में काम करने में दिक्कतें कैसी आती हैं और किस तरह से काम आप कर पाते हैं, क्योंकि सामाजिक काम जब हम कहते हैं और अम्बेडकराइट जब काम कहते हैं और धार्मिक काम जब करना होता है जिसे हम बुद्ध का काम कहते हैं, तो बुद्ध के प्रचार प्रसार के लिए बुद्ध के विचारों को जब समाज में लेकर जाते हैं तो कितनी आसानी होती है और कितनी दिक्कतें होती हैं?
<laughs> बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये। इस बारे में मैं ये कहूँगा कि जैसे आपने कहा कि मैं जगह जगह सीखा धम्म को, और जब जो हमारा धम्म ग्रंथ है बुद्धा एंड his Dhamma जो बाबा साहब ने लिखा, उसमें कहा कि धम्म समझना है तो आप बुद्धा एंड his Dhamma को पढ़िए और क्रांति प्रतिक्रांति को पढ़िए और तीसरी किताब बुद्ध या कार्ल मार्क्स पढ़िए।
जी।
तो जब उसका अध्ययन हमने किया बारीकी से और जहाँ जहाँ से हमने सीखा उस आधार के ऊपर जब सोचा तो एक बात दिमाग के ऊपर बहुत असर करती है। वो बात यह है कि बाबा साहब ये कहते हैं दीक्षा भूमि पर दीक्षा लेने के दौरान कि पत्रकारों से कि यदि मैं पाँच साल ज़िंदा रह गया तो पूरे भारत को धम्ममय कर दूंगा।
जी।
इसका मतलब ये है कि इस देश में केवल एस सी तो नहीं रहता, केवल एस टी तो नहीं रहता, केवल obc नहीं रहता, यहाँ सभी रहते हैं। जो हिंदू धर्म के अंग कहलाते हैं वो चारों वर्ण यहाँ रहते हैं। इसके अलावा मुसलमान यहाँ रहते हैं, क्रिश्चियन यहाँ रहते हैं, सिख रहते हैं, जैन रहते हैं और भी तमाम धर्मों और पंथों के लोग रहते हैं। जब बाबा साहब ये बोलते हैं कि मैं सारे देश को बुद्धमय कर दूंगा, इसका मतलब कि हर एक व्यक्ति को वो धम्ममय करना चाहते थे। इसका सीधा सा मतलब ये था कि जो इंसानियत है, धर्म क्या है? इंसानियत है। धर्म का मतलब ही ये है कि नैतिकता, और नैतिकता का प्रचार प्रसार करने में हमें तो अब किसी प्रकार की दिक्कत महसूस नहीं होती, क्योंकि पहले जो धर्म का प्रचार किया जाता था तो अपने धर्म के बारे में बताने की बजाय हम दूसरों की क्या गलतियां वो बताते थे। लेकिन बुद्ध का ये मार्ग ऐसा है कि चाहे वो मुसलमान अपनाए पंचशील को, तीसरन को, चाहे वो कोई भी अपनाए, कोई भी व्यक्ति किसी भी देश का, हमारे देश का, किसी भी जाति का, किसी भी वर्ण का, किसी भी धर्म का, तो उसके जीवन में सुख शांति आएगी। और चूंकि मनुष्य किसी भी देश की इकाई होता है तो हर एक इकाई के जीवन में, परिवार में सुख शांति आएगी तो पूरे देश में सुख शांति आएगी। तो इस प्रकार से कहने का मतलब ये है मेरा कि शुरू में हमको दिक्कत आती थी, हम सोचते थे कि हम जो बात बोल रहे हैं अगर कोई दूसरा सुनेगा तो ठीक नहीं लगेगा, लेकिन अभी जो हम थीम लेके चल रहे हैं कि जन कल्याण के लिए तीसरन पंचशील धारण करो अभियान, तो हम लोगों को तीसरन और पंचशील समझाते हैं। पंचशील जब हम समझाते हैं तो किसी भी जाति का व्यक्ति हो उसको वो समझ में आता है और वो उसको उसकी सराहना करता है। अभी रिसेंटली हमने एक बहुत बड़ा कार्यक्रम बनाया हुआ है और जैसा कि धम्म को जो लोग जानते हैं वो ये जानते हैं कि आषाढ़ पूर्णिमा से वर्षावास चालू होता है और इस वर्षावास के दौरान इंदौर में छः उपासिकाएँ और बारह उपासक, मेरे सहित बारह उपासक विभिन्न जातियों के श्रामनेर भिक्खु बनने जा रहे हैं। तो इनका श्रामनेर संस्कार जो है दो जुलाई को होगा और ये संस्कार करवाने के लिए हमने नागपुर के बहुत ही जाने माने भंते हैं, भंते धम्मसारथी जी, और धम्मसारथी जी नागपुर में दीक्षा भूमि में जो ऊँटखाना में बोधिसत्व डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर भिक्खु प्रशिक्षण केंद्र है उसके मुख्य प्रशिक्षक हैं, वो आ रहे हैं। तो दो तारीख को श्रामनेर विधि होगी और शुरुआती जो दिन है तो भोजन दान और देशना का कार्यक्रम लोकल इंदौर में ही होगा, विभिन्न उपासकों के घरों में और बुद्ध विहारों में। यहाँ पर छः बुद्ध विहार हैं। लेकिन उसके बाद फिर बारह तारीख को अधिकांश जो साथी हैं वो चीवर त्याग देंगे। लेकिन मैं, मेरे साथ दो श्रामणेर भिक्खुनियाँ और दो श्रामणेर भिक्खु, ऐसे पांच लोग, तो हमने निमाड़, खंडवा जिला, धार जिला, भोपाल जिला, सीहोर जिला, देवास जिला, उज्जैन जिला, ऐसा एक व्यापक क्षेत्र कवर करते हुए धम्म देशना यात्रा बनाई है। और उसका हेडिंग ही ये है कि जन कल्याण के लिए तीसरन पंचशील धारण करेंगे अभियान। तो ये हमारा पहला जो रूट होगा वो खंडवा से चालू होगा। तो इंदौर से खंडवा, खंडवा में भोजन दान देशना और विश्राम होगा। इसी प्रकार से आगे जो मैं बता रहा हूँ तो हर जगह भोजन दान देशना और विश्राम होगा। तो खंडवा से नेपानगर, नेपानगर से बुरहानपुर, बुरहानपुर से देशगांव, देशगांव से बीकन गांव, बीकन गांव से खरगोन, खरगोन से जुलवानिया होते हुए सेंधवा, सेंधवा से राजपुर, राजपुर से अंजड़, अंजड़ से बड़वानी, बड़वानी से ठीकरी, ठीकरी से कसरावद, कसरावद से मंडलेश्वर, मंडलेश्वर से महेश्वर। महेश्वर में बहुत बड़ा धम्म का संगति होगी, वहाँ देशना होगी। महेश्वर से बड़वा, बड़वा से सनावत, सनावत से आ, हम लोग एक अगस्त को नर्मदा नगर पहुँचेंगे, जहाँ अभी अभी बुद्ध विहार भी बड़ा अच्छा निर्माण हुआ है। ये पूर्णिमा का दिन रहेगा। और उसके बाद नर्मदा नगर से बेड़िया, और बेड़िया से बरूड, और बरूड से फिर इंदौर। इस प्रकार से ये लगभग बीस पॉइंट रहेंगे। और दूसरा रूट हमारा रहेगा नसरुल्लागंज के पास में सारू मारू, हमारा बहुत ऐतिहासिक स्तूप है, वहाँ से चालू होगा। वहाँ से सीहोर, सीहोर से श्यामपुर, श्यामपुर से आष्टा, आष्टा से कन्नौद, कन्नौद से खातेगांव, खातेगांव से सतवास, सतवास से पीपल रावा गांव, ये पीपल रावा गांव से दो उपासक श्रामणेर बन रहे हैं। और पीपल रावा से सोनकच्छ, सोनकच्छ से देवास, देवास से उज्जैन, उज्जैन से सावेर और सावेर से इंदौर। और ये तीसरा रूट रहेगा जो राजगढ़ ज़िले में आपने सुना होगा बाघ की गुफाएं हैं, बुद्ध के बुद्धिस्ट केव्स है, वहाँ से चालू होगा ये। और सरदारपुर में भोजन देश भोजन देशना और विश्राम होगा। सरदारपुर से धार, धार से घाटा बिल्लोद, घाटा बिल्लोद से महू, महू से राऊ और राऊ से इंदौर, इस प्रकार से। तो इस दौरान मुख्यतया जो धम्म का आधार आधारशिला है तीसरन और पंचशील, ये बहुत ही सरल भाषा में लोगों को समझाए जाएंगे। और हमें पूरी उम्मीद है कि क्योंकि इन क्षेत्रों में हम पहले भी उपासक के रूप में जाके और धम्म गोष्ठियाँ ले चुके हैं लगभग हर स्थान के ऊपर, तो इस यात्रा का काफ़ी असर जनमानस के ऊपर पड़ेगा। और indore में जो ब्राह्मण पिपलिया में ज़मीन एक उपासक ने दान में दी है, उपासक पुंजराज चौहान जी ने, तो उसके ऊपर जो निर्माण करना है उसके लिए भी दान इकट्ठा करने का काम इस दौरान किया जाएगा। और हम उम्मीद करते हैं कि सितंबर में किसी पूर्णिमा के दिनों उस विहार का निर्माण कार्य शुरू कर पाएंगे।
जी, जो आपने बताया कि एक विहार का निर्माण हो रहा है, इस विहार के निर्माण के लिए क्या किस तरह से तैयारियां हैं, किसने इसमें ज़मीन दी है, कौन, मतलब किस तरह से ये निर्माण किया जा रहा है?
हाँ, आ, ये जो ज़मीन है अपने एक श्रेष्ठ उपासक है, पुंजराज जी चौहान नाम है उनका, तो उन्होंने दी है। पढ़ा लिखा परिवार है, समझदार परिवार है, पूरा जो परिवार है बिल्कुल धम्मधर है, शीलवान है, इन्होंने दी है प्रभावित होके। और जो हमारा उपासक संघ है उसमें काफ़ी सारे लोग दान देते हैं, हर रविवार को गोष्ठी होती है, तो इसका हमने दान इकट्ठा करने के लिए एक सिस्टम बनाया हुआ है, सभी ने अपना अपना टारगेट लिया हुआ है, सभी लोग इस काम में लगे हुए हैं। और चूँकि ये श्रामणेर भिक्षु संघ का ये कार्यक्रम अभी आ गया तो और अच्छे तरीके से हम इसको कर पाएंगे। तो ये विहार जो है बाबा साहब के सपनों के हिसाब से बनाना चाहते हैं। हम देखते हैं जनरली जो मैंने देखा है तो बुद्ध विहार में लोग आते हैं, कभी कहीं की कहीं तो बुद्ध विहार ऐसे है कि लोग आते ही नहीं हैं, आते तो संडे को आते हैं, वंदना करते चले जाते हैं। लेकिन इस विहार में हम पूरा प्रयत्न कर रहे हैं कि यहाँ पर एक अच्छी लाइब्रेरी हो, एक कोचिंग के लिए कमरा हो जिसमें हमारे बच्चे इंग्लिश सीखें, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी करें। इसके साथ ही वहाँ पर हमारे समाज के जो डॉक्टर्स हैं वो समय समय पर बैठकर निःशुल्क परामर्श दें और निःशुल्क हम दवाइयाँ, जो प्रारंभिक बीमारियाँ होती हैं उनकी दवाइयाँ बांटने का काम भी वहाँ से करेंगे। और जो हमारे टूरिस्ट आते हैं उनके भी रुकने का कुछ इंतज़ाम वहाँ पर हम करना चाहते हैं। तो इसी प्रकार से ये छोटे स्वरूप में सही तो बाबा साहब के सपनों के हिसाब से इस बुद्ध विहार को बनाने की हमारी योजना है।
आमतौर पे कहा जाता है कि भारत का जो बुद्ध धम्म है वो विदेशों में गया, विदेशों में उसका बहुत अच्छा जो है प्रचार प्रसार हुआ और बहुत अच्छी तरह से ऐसे कई देश हैं जो पूरी तरह से बौद्धमय हो गए हैं। भारत का बुद्ध धम्म भारत से बाहर जाकर पल्लवित होता है, पुष्पित होता है, भारत में वो उस तरह से नहीं पनप पाता। बाबा साहब आते हैं, बाबा साहब जो है इसका एक बार फिर से पुनर्जीवित इसको करते हैं और उसके बाद धीरे धीरे ये फैलने की कोशिश करता है। आज उनके जाने के इतने साल के बाद भी आपको क्या लगता है, जो उन्होंने दीक्षा भूमि से कहा था कि मेरा धम्म आगे बढ़ना चाहिए, वो क्या हम बढ़ा पाए, क्या तरीका है, हम कहाँ तक ला पाए और आगे कैसे ले जाएंगे?
जैसा मैंने पहले भी कहा कि धम्म के प्रचार में हमसे कुछ गलती हो रही थी, हमने उसको स्वीकार किया। और जैसा मैंने कहा कि बाबा साहब कहते थे, बाबा साहब ने दावा किया कि मैं कुछ साल जिंदा रहा तो पूरे देश को बौद्ध में कर दूंगा, धम्म में कर दूंगा। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो हमारे आचरण में धम्म आना चाहिए वो हम नहीं ला पाए।
जी
पंचशील की बात हम करते हैं, पंचशील हम धारण करते हैं क्षमा याचना के साथ, याचना के साथ, लेकिन हमारे आचरण में वो जब नहीं उतरता है तो अन्य लोगों को वो दिखाई नहीं देता है, और जब दिखाई नहीं देता है तो कोई भी व्यक्ति हमसे प्रेरणा नहीं ले सकता।
जी जी
जैसे उदाहरण के लिए ये जो हमारी पोशाक है, तो ये भी एक अवसर पैदा करती है। जैसे अश्वजीत जब भिक्षाटन के लिए निकले थे तो महामोदगलायन और सारिपुत्र दो मित्र थे, जो लोग धम्म को जानते हो सब लोग जानते होंगे। तो दोनों मित्र अपने गुरु की शिक्षाओं से संतुष्ट नहीं थे, उनके गुरु संजय थे। तो दोनों में ये अनुबंध हुआ था कि किसी को भी जब अच्छा मार्ग मिल जाएगा तो अपने मित्र को आके बताएगा। तो राजगृह में जब अश्वजीत जो नए नए दीक्षित हुए थे धम्म में, वो भिक्षाटन कर रहे थे, तो इनको सारिपुत्र ने देखा कि कितनी सदी हुई चाल से वो चल रहे हैं, वो घर के सामने खड़े होते हैं, देखते भी नहीं है, भिक्षा जो मिलती है वो लेते हैं, दूसरे घर में चले जाते हैं।
जी जी
तो सोचा कि ये तो बहुत ही अलग व्यक्ति है, कितना शांत है, कितना अच्छा दिख रहा है, कितना प्रभावित करता है, आकर्षण है इनमें, कुछ ना कुछ ऐसी बात है जो इनसे सीखी जा सकती है। तो सोचते कि जब भोजन कर लेंगे तो फिर मैं बात करूँगा। तो जब वो भोजन कर लेते हैं अश्वजीत भंते अश्वजीत जी, तो फिर जाके उनके सामने बैठते हैं और पूछते हैं कि आपके गुरु कौन हैं, उनकी शिक्षाएं क्या हैं। तो अश्वजीत कहते हैं कि मैं तो नया नया दीक्षित हुआ हूँ, मैं धम्म के बारे में ज़्यादा नहीं जानता, लेकिन उनको ये पांच शील जो हैं ये जीवन को सुखी बनाने के लिए अगर हम अपनाते हैं तो हमारा जीवन सुखी हो सकता है, अन्य लोगों का जीवन भी सुखी हम कर सकते हैं। तो इनको बड़ा अच्छा लगता है मार्ग, और बहुत ही प्रफुल्लित होके वो अनुबंध को याद करते हैं कि महामोदगलायन से मेरा अनुबंध हुआ था, तो चलो उसको ढूंढता हूँ, मैं उसको बताता हूँ। तो जब उनको ढूंढ मोदगलायन जी को ढूंढते ढूंढते सारिपुत्र जाते हैं और महामोदगलायन दूर से ही देखते हैं कि मेरे मित्र की चाल बदली हुई है, इतनी सदी हुई चाल से वो सामने से आ रहे हैं, हाथ भी ज़्यादा नहीं हिल रहे हैं, इधर उधर भी नहीं देख रहे हैं, कुछ ना कुछ इनको अच्छा मार्ग प्राप्त हुआ है। और करीब आते तो उनका चेहरा शांत दिखता है उनको, तो वो आकर्षित होते हैं, सोचते हैं कि कुछ ना कुछ इसको मार्ग मिल गया। और पास में आते हैं तो आंखों में देखते हैं तो आंखों में उनको चमक नज़र आती है।
तो सारीपुत्र ने अभी धम्म को समझाया नहीं था मौदगलायन को, लेकिन उनके आचरण से, उनकी चाल से उन्होंने जान लिया कि ये प्रभाव प्रभावित हुए बहुत। और जब सारीपुत्र उनको बताते हैं कि इस प्रकार का मार्ग है, तो दोनों फिर बाद में दीक्षित होते हैं। यही बात है, बाबा साहब ने अपने भाषण में भी दीक्षा भूमि में यही कहा कि, और अपने ग्रंथ में उन्होंने लिखा कि बुद्ध विहार बनाने से भी अगर कोई बड़ा कार्य है तो वो है पंचशील का पालन करना। यदि हम पंचशील का पालन करेंगे तो हम प्रसन्न नजर आएंगे, हमारी समाज के अंदर एक इमेज बनेगी, हमारी एक गुडविल बनेगी, तब लोग पूछेंगे कि आप क्या करते हो। जैसे इस का मैं उदाहरण दे रहा था, बीच में सारीपुत्र जी का और अश्वजीत का उदाहरण दिया। ये जो पांच पट्टियां हैं ये पंचशील की हैं, और ये जो तीन पट्टियां हैं ये तीस रन की हैं। हमारी एक उपासिका है, वो धम्म गोष्ठियाँ लेती है, उस समय वो पढ़ती थी, अभी तो नौकरी में है वो। तो वो कॉलेज में एक दिन इसको पहन के चली गई। उनके एक असिस्टेंट प्रोफेसर जो टीचर थे, मुसलमान थे वो, तो दूर से देखा उन्होंने तो कहा, अंकिता आप बहुत अच्छी लग रही हो, आज बहुत अच्छी ड्रेस पहनी है आपने। और करीब आई तो उन्होंने ये डिज़ाइन को देखा तो पूछा, अच्छी तो लग रही हो लेकिन ये डिज़ाइन क्या है? तो हमारी अंकिता जो है वो तो धम्म समझाने नहीं गई थी उनको, लेकिन हमने अवसर पैदा किया कि हम धम्म को समझा सकें। जब पंचशील के बारे में उन्होंने अपने टीचर को बताया जो इस्लाम को मानने वाले थे, तो उनको बड़ा आश्चर्य हुआ कि मैं तो कुछ और सोचता था कि ये बुद्धिस्ट लोग जो वंदना करते हैं तो कुछ बुद्ध को मांगते होंगे, लेकिन ये तो संकल्प है पांच जो जीवन को सुखी बनाते हैं। तो बड़े खुश हुए वो। तो इस प्रकार से जो लोग भी धम्म का प्रचार प्रसार करना चाहते हैं तो केवल पंचशील को हम दिन भर में दस बार बोल लें, पाँच बार बोल लें, इससे काम नहीं चलने वाला। इसका अक्षरशः जब हम पालन करेंगे तो हमारे व्यवहार में वो दिखाई देगा। हमारा व्यवहार इतना विनम्र होना चाहिए, इतना सुशील होना चाहिए, इतना विनयशील होना चाहिए कि सामने वाला पूछे, हम नमस्कार करते तो पूरा झुक के नमस्कार करें। तो वो हमने घोषणा पत्र बनाया, उसमें ये सारे बिंदु हैं कि जिससे व्यवहार आदमी का चेंज हो जाता है और वो धम्म संगत तरीके से बैठता है, बात करता है, हंसता है, चलता है, नमस्कार करता है। बुद्ध को कैसे नमस्कार करना है, भिक्षु संघ को कैसे नमस्कार करना है। हम जो indore क्षेत्र में काम कर रहे हैं तो हम देख रहे हैं कि काफ़ी इसका प्रभाव पड़ रहा है। और हमारी जो गोष्ठियाँ होती तो उसमें अभी obc के लोग भी आना चालू हो गए। और एक विशेष घटना है कि अभी जैसे हम जानते हैं कि इंटरकास्ट मैरिजेस होने लगी है पढ़े लिखे तबके के अंदर, तो दो तीन ब्राह्मण समाज के लोग भी हमारी गोष्ठियों में आए, तो उन्होंने भी बहुत सारा सराहना की। और अभी जो ये हमारा टूर है जो बाग में हमारा चालू होगा, तो सरदारपुर जो जहाँ पर भोजन दान, देशना और विश्राम है, तो वहाँ पर सारे ब्राह्मण समाज के लोग इसको कर रहे हैं।
ऐसे में बाईस प्रतिज्ञाओं का क्या होगा?
नहीं, बाईस प्रतिज्ञा अपनी जगह है, बाईस प्रतिज्ञा अपनी अप, हाँ
आपको लगता है कि बुद्धिज़्म की बात जब होती है तो बाईस प्रतिज्ञाओं की बात होनी चाहिए?
जी जी होनी चाहिए, होनी चाहिए, क्योंकि बुद्ध धर्म जो है तर्कशीलता का धर्म है, वैज्ञानिक धर्म है। लेकिन जब हमको जैसे कोई मेडिकल में पढ़ता है ना, तो उसको पी एम टी की एग्ज़ाम पास करना पड़ती है, प्रारंभिक शिक्षा लेना पड़ती है। धम्म में भी हम अगर टैक्टफुल तरीके से काम करेंगे कि किसी व्यक्ति को हमको डॉक्टर बनाना है, पूरा बुद्धिस्ट बनाना है, तो उसको हम बेसिक जो चीज़ है हमारी तीसरन और पंचशील, पहली क्लास की पढ़ाई है, वो हम ठीक से करा देंगे तो फिर वो अपने आप उस तरफ बढ़ेगा।
नहीं, ऐसे में जो आपने शुरुआत में कहा कि किसी दूसरे धर्म की हमें आलोचना नहीं करनी है, तो बाईस प्रतिज्ञाएं अगर ले रहे हैं तो वहाँ पर तो होगी।
नहीं कर हाँ नहीं, वो आलोचना नहीं है, वो वो सत्य है। वो किसी धर्म की बाबा साहब ने आलोचना नहीं की है। बाबा साहब के मन में अगर नफरत होती तो बाबा साहब ने इस देश का संविधान लिखा तो उस संविधान में हमको दिखाई देता वो। लेकिन आप ये देखिए कि जो बुद्धांडिस धम्मा में बाबा साहब ने नैतिकता का और इंसानियत का, समानता का संदेश दिया, उसी आधार के ऊपर पूरा संविधान बनाया है। तो ये सोच कि बाईस प्रतिज्ञा जो है किसी धर्म का अपमान है या आ, उसकी विडंबना की जा रही, ऐसी बात नहीं है। बाबा साहब ने उस सत्य को लिखा है कि जो काल्पनिक चीज़ है, क्योंकि बुद्ध ये कहते हैं कि आत्मा भी नहीं है और परमात्मा भी नहीं है। आज का युग वैज्ञानिक युग है, वैज्ञानिक इस बात को जानते हैं, चाहे वो वैज्ञानिक हिंदू धर्म के हों, चाहे वो इस्लाम को मानने वाले हों, क्रिश्चियन धर्म को मानने वाले हों, तो उनकी मान्यता अपनी जगह है जगह है, लेकिन वो इस सत्य को जानते हैं कि ऐसी कोई शक्ति नहीं है। तो बाबा साहब ने किसी प्रकार की किसी भी धर्म की विडंबना नहीं की है, उन्होंने सत्य को रखा है। लेकिन सत्य को अगर कोई विडंबना मानता है तो वो मानने वाले के ऊपर है।
सही सही, बहुत ही बेहतर तरीके से आपने बातें रखी और हमारे सवालों का जवाब आपने दिया है।
जी,
निश्चित रूप से हम समझते हैं कि भारत में जो धम्म का प्रचार प्रसार है वो अब एक आंदोलन बन गया है और अब लोगों ने इसे अपने हाथों में ले लिया है और एक संकल्प के साथ में सभी आगे बढ़ रहे हैं। एक अंतिम सवाल, बस छोटा सा। अक्सर होता यह है कि लोग रिटायर होने के बाद या फिर आ, समाज से जब उन्हें पूछना परखना बंद हो जाता है तब लोग धम्म का काम शुरू करते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं घर से निकाल दिए जाने के बाद भिक्खु बनते हैं, रिटायर हो जाने के बाद भिक्खु बनते हैं, पूरे जीवन में कोई काम नहीं किया समाज का, बाद में फिर जब उन्हें लगता है कि कोई नहीं पूछ रहा तो भिक्खु बनते हैं। आपको आपका क्या कहना है इस बारे में कि क्या ये जो समाज का काम है, सामाजिक काम है, कब शुरू होना चाहिए, किस दौर में होना चाहिए और किस तरह से होना चाहिए?
बहुत ही अच्छा प्रश्न है और इसके लिए हमको प्रेरणा स्रोत बहुत सारे हैं देश के अंदर।
तो हम भले ही नौकरी करते हों या व्यापार करते हों, खेती करते हों, यदि ये हमको धम्म समझ में आता है तो जब समझ में आए तब से हमको इसका प्रचार प्रसार चालू कर देना चाहिए। हमारे उपासक संघ में यहाँ की जो प्रमुख जातियाँ हैं, सभी जातियों के लोग हैं, obc के भी लोग हैं। तो हमने एक सूत्र बनाया उसका कि हमारी बात को कौन मानेगा जो हम तेज़ी से काम फैला सके हर समाज के अंदर। तो हमने थीम रखी है कि हमारे रिश्तेदारों को ही हमको बताना चाहिए सबसे पहले। तो जब इस प्रकार की चेन चलेगी कि मैंने अपने साले को बताया, मेरे साले ने उसके साले को बताया, उसके साले ने उसके साले को बताया, ऐसे मेरे मामा ने उसके, इस प्रकार से ये जब हम टारगेट बनाएंगे कि हमारे जो क्लोज रिलेटिव्स हैं, हम जब दूसरों को बोलते तो दूसरे लोग आसानी से मानते नहीं है, लेकिन हमारे घर में जन्मदिन है, हम लिस्ट बनाने बैठते तो तुरंत पचास लोगों की लिस्ट बन जाती है। तो उसी जन्मदिन को हम धम्म गोष्ठी का रूप देते हुए अगर रखते हैं, हम खाना तो खिला ही रहे हैं या स्वल्पाहार तो दे ही रहे हैं, तो वहाँ एक घंटे की धम्म गोष्ठी रखते हैं और रिश्तेदार आते हैं तो वो समझते हैं, और इस विधि से हमारा काम तेज़ी से बढ़ सकता है। हमने प्रैक्टिकल करके देखा है indore के अंदर, तो इसी तरीके से हम लोग काम कर रहे हैं। तो प्रोपोर्शनेटली सभी सेक्शंस में धम्म की बात पहुंच रही है और लोग सहयोग करने के लिए आगे आ रहे हैं। उदाहरण आपके सामने है।
जी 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 और बहुत बेहतर तरीके से ये काम बढ़े और उम्मीद करते हैं कि indore में भी इस तरह से काम हो। और निश्चित रूप से जो आपकी यात्रा का जो प्रोग्राम आपने बनाया रखा है और जो धम्म देशना का आपने एक संकल्प लिया है वो भी बहुत सफल सफलतापूर्वक वो पूरा हो, हम उम्मीद करते हैं और शुभकामनाएं भी देते हैं। और ये भी उम्मीद करते हैं कि भविष्य में इस तरह के काम यहाँ पर जारी रहेंगे।
जी जी बिल्कुल, ये भविष्य में भी निरंतर जारी रहेंगे। हम लोगों के उपासक संघ का यही प्रण है कि इस काम को निरंतर आखिरी सांस तक करना है, करते रहेंगे। और इसमें सभी उपासक लोगों के परिवारों के मेंबर्स का सहयोग मिलता है। मेरे परिवार के भी सारे लोग जो है इसमें सहयोग करते हैं। तो मैं पूरी तरह से आश्वस्त करता हूँ संपूर्ण लोगों को, उपासक उपासिकाओं को, कि ये आखिरी सांस तक ये काम चलता रहेगा।